Hello welcome back to my YouTube channel hello Victim. तो सो गाइस, आपने पिछले वीडियो में देखा था मैं किस तरह blogger को अपने गूगल अकाउंट से साइन अप किया था एंड then मैंने आपको डैशबोर्ड दिखाया था जहां से हम अपने वेबसाइट को बना सकते हैं, बिल्ड कर सकते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको एक थीम के ऊपर एक वेबसाइट को बना के दिखाऊंगा एंड कुछ बैकग्राउंड इमेजेस को चेंज करूँगा जो आपको बेसिक आपको एक वेबसाइट देखने को मिल सकता है। एंड उसकी नेक्स्ट पार्ट थ्री वीडियो में आपको लेआउट का यानी हेडर एंड फुटर का कस्टमाइजेशन दिखाऊंगा। अभी के लिए आपको सिर्फ थीम पे पोस्ट लिख के दिखाऊंगा एंड कुछ बैकग्राउंड इमेजेस को चेंज करके दिखाऊंगा। तो सो गाइस वीडियो को स्टार्ट।
आपके पास जो भी ब्राउज़र है आप उस ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं यहाँ से अपने ऐप्स में जाता हूँ, गूगल ऐप्स में। यहाँ से मैं अपने blogger को ओपन कर लेता हूँ, जो कि कल मैंने साइन अप किया था। Then आपने साइन अप वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे पार्ट वन को जाकर देख सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं मेरा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब यहाँ सबसे पहले मैं अपना एक थीम ले लेता हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला थीम सिलेक्टेड है। Then आपको अगर इसमें से कोई भी थीम पसंद आता है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे थीम है, देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे थीम है। एंड अगर आपको इसमें से कोई पसंद नहीं आ रही तो आप यहाँ बा-, बाहर वेबसाइट से भी किसी वेबसाइट से एक अच्छा blogger का थीम डाउनलोड करके भी लगा सकते हैं। उसके लिए आपको मैं बता देता हूँ कहाँ का जाता है। यहाँ कस्टमाइज के साइड में नी-, नीचे का जो है उस पर क्लिक करना है एंड रिस्टोर पे आप क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक अपलोड का ऑप्शन आएगा तो आप इसमें जाके आप दूसरा थीम भी अपलोड कर सकते हैं। आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा कि थीम कैसे अपलोड किया जाता है। तो इसको गाइस यहाँ देख सकते हैं डिफ़ॉल्ट ये वाला मेरा थीम लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पर देखता हूँ कि ये मेरा ब्लॉग का है, व्यू ब्लॉग पर मैं क्लिक करता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मेरा ब्लॉग अभी कुछ ऐसा दिख रहा है जिसको मैं, मैं कस्टमाइज करके बताऊँगा। यहाँ मेन्यू बार भी कुछ भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले अपने सकते हैं, मैं इसको अब दिखाता हूँ। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। आपको थीम का बैकग्राउंड कैसे चेक कर सकते, चेंज कर सकते हैं उसको मैं बताने वाला हूँ। तो कस्टमाइजेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं remove image and change image का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर चेंज इमेज पर क्लिक करता हूँ। Then आप देख सकते हैं यहाँ पर इतने अच्छे अच्छे बैकग्राउंड इमेजेस आपको ये सजेस्ट कर रहा है। blogger के अंदर ही आपको इतने अच्छे अच्छे आपको बैकग्राउंड इमेज देखने को मिल सकते हैं कि आपको बाहर से डाउनलोड ना करना पड़े। तो मैं इसमें से एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ।
मैं इसको सिलेक्ट हूँ, डन क्लिक करता हूँ। देख सकते हैं बैकग्राउंड में ये लग चुका है। अब मैं यहाँ सेव नाउ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ सेव करूँगा तो ये हमारा सेव हो जाएगा बैकग्राउंड इमेज। उसके बाद यहाँ मैं रिफ्रेश पे क्लिक करता हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर ये बैकग्राउंड इमेज सेव हो चुका है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका हेडर कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, मेन्यू कैसे डिज़ाइन करेंगे उसके बारे में बताऊंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.